तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? मैं हूं आपका क्रिप्टो दोस्त और आज की वीडियो काफ़ी खास होने वाली है। और अभी ये ऑलमोस्ट 1:30 AM हो गए हैं, इंग्लिश वीडियो रिकॉर्ड हो चुकी है, अभी मैं हिंदी रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ये मर्ल के जो टोकन है उसको कैसे क्लेम करते हैं। तो मुझे इस अकाउंट में 12 टोकन मिले हैं और सेकेंडरी अकाउंट में भी कुछ टोकन मिले हैं। तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि इसको कैसे क्लेम करते हैं। तो वीडियो को शुरू करते हैं। तो बहुत लोगों ने मुझे बोला था कि Twitter पे, Telegram पे, ऑल्सो यूट्यूब में कमेंट्स आ रहे थे कि भाई मुझे मर्लिन के टोकन को क्लेम कैसे करना है, उसको हमें बीटीसी चेन पे करना है या मेटामास्क में करना है, वो हमें बताइए। तो आज की वीडियो में मैं आपको सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप और क्लियर करके बता देता हूँ। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले मेक श्योर मेरे यूट्यूब चैनल को फॉलो कीजिए। मेरे लिए मेरी कम्युनिटी ही प्रायोरिटी है और मैं सबको साथ लेके चलने वाला इंसान हूँ। तो सबसे पहले एक चीज़ समझनी है, ये आपका मेटामास्क का वॉलेट है और ये वाला जो वॉलेट है पार्टिकल वाला, ये दोनों डिफरेंट वॉलेट है। तो हमें चाहिए पार्टिकल नेटवर्क के वॉलेट में बैलेंस, तो वो कैसे करते हैं मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले आपको कुछ फंड पार्टिकल वॉलेट्स में सेंड करने होंगे। तो उसके लिए आपको mason dot fi slash Merlin link आपको नीचे मिल जाएगी, उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद आपको इस पे स्वैप करने की ऑप्शन आएगी। तो जहाँ पे ऑटोमेटिकली आपका नीचे मर्लिन सिलेक्ट हो जाएगा और बीटीसी आ जाएगा, जैसे कि इसमें है। तो यहाँ पे आपको एक चीज़ याद रखनी है, आपको कोई भी चेन आप यूज़ करेंगे तो आप उसमें से यूएसडीटी या यूएसडीसी ये दो ही टोकन बीटीसी में स्वैप कर सकते हो। तो आप एक बार उसे क्रॉस चेक करिएगा और मैं आपसे कहूँगा कि आर्बिट्रम, पॉलीगॉन, बीएनबी इनमें से कोई नेटवर्क चूज़ करिए, बेस या सोलाना, जिसमें आपको गैस भी काफ़ी कम लगेगी। तो आप इनमें से कोई भी टोकन चूज़ करिएगा, बट मेक श्योर आपका यूएसडीटी और यूएसडीसी में बैलेंस होना चाहिए। फिर भी एक बार आप कोई भी एक चेन सिलेक्ट करिएगा और उसके बाद यूएसडीसी पे सिलेक्ट करिएगा, तो ये आपको नीचे स्वैप की ऑप्शन आ गई, मतलब ये आपके लिए अलाउ कर रहा है, तो आप उसमें फंड्स को भेज सकते हैं।
तो आप यहाँ पे B N B Arbitrum, Solana, Base, Polygon कुछ भी चूज़ कर सकते हैं। बेस भी काफ़ी है। यहाँ पे मैं सोलाना चूज़ करूँगा क्योंकि मेरे अकाउंट में कुछ यूएसडीसी अकाउंट में बैलेंस मैंने इसमें स्वैप कर ली है। तो यहाँ पे मैंने सोलाना सिलेक्ट करके मेरा फैंटम वॉलेट कनेक्ट कर लिया था। अभी आपको शो हो रहा है। पहले मैंने अपना मेटामास्क भी कनेक्ट किया था। तो यहाँ पे मेरे पास अराउंड ग्यारह डॉलर के यूएसडीसी है, जिसको मैं मैक्स पे सिलेक्ट करूँगा तो मुझे यहाँ पे zero point zero zero two zero seven B T C मिल रहे हैं। तो यहाँ पे नीचे 0.9 यूएसडीसी की फ़ी लग रही है, ट्रांजैक्शन का टाइम है एक से दो मिनट। और हमें क्या करना है, रिसिपेंट एड्रेस में अपना मेटामास्क वॉलेट सिलेक्ट करना है। याद रखिएगा मैंने यहाँ पे मेटामास्क भी ऐड किए करके रखा हुआ है, यानी कनेक्ट करके रखा है। तो अभी इस ट्रांजैक्शन को वेरीफाई करके स्वैप करते हैं। तो स्वैप पे क्लिक करते हैं। तो एक बार ट्रांजैक्शन को रिव्यू करते हैं। यहाँ पे मैंने 10.9 डॉलर्स इसके लिए ब्रिज किए हैं क्योंकि ये मेरा एक सेकेंडरी अकाउंट है जिसमें मुझे 12 टोकन मिले और मेरा एक सेकेंड अकाउंट है जिसमें मुझे 80 टोकन मिले हैं। तो मैं ज़्यादा ही सेंड कर रहा हूँ क्योंकि बार बार उसे ब्रिज ना करना पड़े। तो अभी हम लोग वापस मिशन की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ पे ट्रांजैक्शन एक बार चेक कर लेते हैं। सोलाना से मेटामास्क के वॉलेट में मेरी मर्लिन के बीटीसी टोकन आ रहे हैं। ट्रांजैक्शन फीस 0.9 यूएसडीसी है, सर्विस फी कुछ भी नहीं है। और ये सब चेक करने के बाद हमें ट्रांजैक्शन को कंफर्म करना है। तो यहाँ पे फिर से एक बार चेक करके इस ट्रांजैक्शन को हम कंफर्म कर देंगे। कंफर्म पे क्लिक करने के बाद साइन इन करेंगे और यहाँ पे मैं फैंटम में जो पॉपअप आएगी एक बार चेक करके यूएसडीसी और सोलाना बैलेंस चेक करके गैस फीस चेक करके हम इसको कंफर्म कर देंगे। तो ये अभी प्रोसेस हो रहा है और कुछ टाइम लगता है इसको प्रोसेस होने में। तो अभी ये सक्सेसफुली प्रोसेस हो चुका है। तो स्वैप कंप्लीट हो गया। अभी आपको आना है chainlist डॉट ओ आर जी पे। यहाँ पे आपको टाइप करना है मर्लिन। मर्लिन टाइप करोगे तो मर्लिन की मेन नेट आएगी, उसको ऐड टू मेटामास्क करेंगे। ट्रांजैक्शन सिंबल बीटीसी है, इसको कंफर्म करते हैं और स्विच नेटवर्क पे क्लिक करते हैं। तो अभी मैं मेटामास्क ओपन करूंगा तो आप जैसे देखते हो मेरे मर्लिन अकाउंट में 9.84 बी वर्थ के बीटीसी आ चुके हैं। तो अभी हमें क्या करना है, हमें अपने पीपल्स लॉन्च पैड में जाना है, अपने वॉलेट को ओपन करना है। यहाँ पे ऊपर लिनिया लिखा है, उसके जगह हमको मर्लिन सिलेक्ट करना है। तो नीचे आएंगे, यहाँ पे मर्लिन सिलेक्ट करेंगे। मर्लिन सिलेक्ट करने के बाद वॉलेट एड्रेस को कॉपी करेंगे, मेटामास्क में जाएंगे, यहाँ पे सेंड पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो कॉपी एड्रेस किया उसको पेस्ट करके मैक्स अमाउंट यहाँ पे सेंड कर देंगे। तो 0.05 परसेंट की गैस फी लग रही है, नेक्स्ट करके इसको सेंड कर देंगे। और जैसे ही मैं यहाँ पे सेंड करता हूँ तो आप देख सकते हो इंस्टेंट बैलेंस ट्रांसफ़र हो जाता है। विद इन टू सेकेंड्स ये ट्रांजैक्शन हैपन हो गई। तो अभी भी मेटामास्क में ये पेंडिंग ही दिखा रहा है, बट यहाँ पे हमारी वॉलेट में ट्रांजैक्शन आ चुकी है। तो इतनी फास्ट स्पीड है इस नेटवर्क की। तो अभी हम क्या करते हैं, हम अपने लॉक वाले पेज पे जाते हैं, लॉक एलोकेशन पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे मैं गैस फीस आपको बताता हूँ। तो गैस फीस अराउंड 0.23 सेंट की लग रही है। ट्रांजैक्शन को सेव करते हैं और इसको कंफर्म करते हैं। तो ये अभी लॉक्ड सक्सेसफुल हो चुका है, काफ़ी इंस्टेंट है, विद इन अ सेकेंड ये हैपन हो जाता है और गैस फीस भी काफ़ी कम है। तो अभी आपके भी दो तीन अकाउंट होंगे जिससे आपने इस ट्रांजैक्शन को किया होगा, इस पीपल्स लॉन्च पैड को। तो उसको कैसा करना है, तो आपको क्या करना है, आपको आपकी सेकेंडरी जो आईडी है उसमें जाना है। तो यहाँ पे मैं मेरी सेकेंडरी आईडी पे जाऊँगा, यहाँ पे वॉलेट ओपन करूँगा, ओपन वॉलेट पे क्लिक करके मर्लिन सिलेक्ट करूँगा, यहाँ पे मेरी वॉलेट आईडी कॉपी करूँगा। फिर से मेरे पहली वाली अकाउंट में आऊँगा, पहले ब्राउज़र में, यहाँ पे आके मैं मर्लिन का एड्रेस पेस्ट करूँगा, सेंड मैक्स पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे 9.47 वाली वर्थ की यूएसडी बीटीसी में सेंड कर रहा हूँ। सेंड पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे 0.04 सेंट की गैस फीस लग रही है। कंफर्म करते हैं और अभी मेरी सेकंड वॉलेट में पैसे आ चुके हैं। तो कितना इंस्टेंट है ये। तो अभी हमारी सेकंड जो लॉक योर एलोकेशन है उसको क्लिक करते हैं, उसकी एलोकेशन की टास्क को कंप्लीट करते हैं। यहाँ पे गैस फीस अराउंड 0.23 सेंट है, कंफर्म करते हैं और यहाँ पे मेरी पासवर्ड है, मैं इसको पासवर्ड को ऐड करता हूँ और ट्रांजैक्शन को कंफर्म कर देता हूँ। तो ये मैंने पासवर्ड डाल दी और इसके बाद मैं ट्रांजैक्शन को कंफर्म करता हूँ। तो ये अभी लॉक्ड हो गया सक्सेसफुली। 9.47 थे, 9.25 बचे, यानी कि 22 सेंट्स ही लगे हैं हमें इस ट्रांजैक्शन में। तो उम्मीद करता हूँ आपको इस वीडियो से फ़ायदा हुआ होगा। प्लीज़ मेक श्योर मेरे Telegram चैनल को फॉलो कीजिए। मैंने काफ़ी मेहनत की है आपको इस वीडियो देने में और आज हमारे 100 सब्सक्राइबर हो गए हैं Telegram के ऊपर। अल्सो प्लीज़ मेक श्योर मेरे YouTube channel that is coin tube Hindi और कॉइन ट्यूब इंग्लिश चैनल को फॉलो करिएगा। मैं यहाँ पे क्वालिटी पोस्ट डालता हूँ, अपनी कम्युनिटी की सुनता हूँ और उनके हिसाब से वीडियो बनाता हूँ। तो ये हमारे टोकन एलोकेशन कंप्लीट हो गया। ये काफ़ी सर दर्द था सबके लिए, सब लोग मुझसे पूछ रहे थे कि ये कैसा करना है, तो मैंने आपको आसान भाषा में आपको समझा दिया है। तो उम्मीद है आपको इस वीडियो से फ़ायदा हुआ होगा। प्लीज़ मेक श्योर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, Twitter Telegram को फॉलो कीजिए। तब तक अपना ख्याल रखिए, कुछ अच्छा कीजिए, कुछ बड़ा कीजिए, कुछ नया कीजिए। मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। Bye bye.